Hello students and welcome back to channel Siraj Shaikh degree study. आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं Cost Control Account. ये जो टॉपिक है ये कॉस्टिंग में लेसन नंबर वन है, तो स्टार्ट करेंगे आज का क्लास। स्टार्ट करते हैं cost control ledger account. Cost control ledger account पहले टॉपिक के बारे में समझते हैं and then will start with the sums. ये जो टॉपिक है इसके अंदर हमको पहले तो डिफरेंशिएट करने आना चाहिए। जैसे हमने सेमेस्टर फिफ्थ में टॉपिक किया था बैंक रिकंसिलेशन स्टेटमेंट, इसमें आपने देखा था एक cost अकाउंट होता है और एक फाइनेंस अकाउंट होता है। हम दोनों को कंपेयर करते हैं और कंपेयर करके क्या देखते हैं, अरे कॉस्ट में ये खर्चा इतना लिखा था, फाइनेंस में खर्चा इतना लिखा था, इसके वजह से हमारा प्रॉफिट टैली नहीं हो रहा है, बराबर है कि नहीं। तो Cost Control Ledger Account के अंदर एक कॉस्ट अकाउंटेंट को कहा गया है कि तुम जिस भाषा में अकाउंट लिख रहे हो ना वो हमको समझता नहीं है। कॉस्टिंग जो होता है वो स्टेटमेंट में ऐसा होता है। कॉस्ट अकाउंटेंट जो अकाउंट का हिसाब किताब करता है वो ऐसे स्टेटमेंट में होता है। और हमने अब तक इलेवेंथ स्टैंडर्ड से लेके अब तक ग्रेजुएशन तक टी फॉर्मेट ऐसा अकाउंट देखा है, तो हमको ये भाषा समझ में आता है, ये थोड़ा सा हमको अलग हो जाता है। जब ये आया था तो हम अरे ये ऐसा क्यों है, ऐसा लो डेबिट क्रेडिट समझ में आता है, इसमें ना डेबिट समझता है ना क्रेडिट समझता है। तो जो बिजनेसमैन था उसने क्या बोला कॉस्ट अकाउंटेंट को कि भाई तेरा जो भी हिसाब किताब है, जो कॉस्टिंग का हिसाब किताब कर रहा है, तो हमारे भाषा में लिख के दे, लेजर के भाषा में या जर्नल एंट्री के भाषा में, तो मेरे को समझेगा कि तूने उधर जो भी चीज लिखा है वो क्यों है और किस लिए है। समझा आपको? मतलब Cost Control Account के अंदर एक कॉस्ट अकाउंटेंट को कहा गया है कि आपका जो स्टेटमेंट ऑफ कॉस्ट है, स्टेटमेंट ऑफ कॉस्ट है, उसको कन्वर्ट कर दो लेजर अकाउंट के अंदर। समझा आपको? मतलब इस टॉपिक में क्या होने वाला है, ये जो कॉस्ट शीट है जो आपने सेमेस्टर फिफ्थ में किया था, उस कॉस्ट शीट के अंदर एक्सपेंसेस इनकम सेम होता है ना, सिमिलर नेचर के होते हैं, खाली इतना है कि इसके अंदर जो भी एक्सपेंसेस है उसको कन्वर्ट करना है। किस चीज के अंदर कन्वर्ट करना है? लेजर अकाउंट के अंदर। और जितना मैंने लेजर बनाया है ये मैक्सिमम लेजर है, इसके अलावा कभी गलती से अगर आया तो एक और दो लेजर बढ़ेगा बढ़ेगा, बाकी बढ़ने के चांसेस नहीं है। जैसे मैक्सिमम लेजर इतना बना लिया तो काम हो गया तुम्हारा। कुछ टीचर्स आपको जर्नल एंट्रीज बाहर करवा देंगे, बोलेंगे ये बीस एंट्री पढ़ लो, चौबीस एंट्री पढ़ लो, सेम टू सेम लिखने का है। एंट्रीज बाहर करवाएंगे, खाली पोस्टिंग करने बोलेंगे और कुछ भी नहीं बोलेंगे आपको।
क्लियर है क्या? तो मैं एंट्रीज बाहर नहीं करवा रहा हूं, मैं सिर्फ फोकस कर रहा हूं आपके 11th स्टैंडर्ड के बेस के ऊपर, जर्नल एंट्री का बेस और लेजर का बेस। अगर आपको 11th स्टैंडर्ड का जर्नल एंट्री और लेजर पोस्टिंग आता है तो टॉपिक बहुत सिंपल लगेगा। ठीक है, पहले तो हम कॉस्ट शीट के ऊपर आते हैं और फिर उसके बाद हमारा टॉपिक क्या है वो डिस्कस करेंगे and then we start with the sum. ये आपने कहीं ना कहीं सुना है cost sheet, direct direct direct, prime cost, add factory cost to factory cost, add office admin to cost of production, opening stock, closing stock of finish good, cost of production, cost of goods sold मिलेगा, selling expenses, cost of sales, profit to sales मिलता है, बराबर है? हाँ जी। इसका मतलब इसमें सब एक्सपेंसेस रिकॉर्ड किए गए, कोई भी इनकम रिकॉर्ड हुआ है? नहीं। इसमें सब क्या रिकॉर्ड किया गया है? Expenses. In short this is your expense account, बोले तो नॉमिनल अकाउंट। कौन सा अकाउंट? इधर कोई भी पर्सनल अकाउंट या तो फिर रियल अकाउंट नहीं है। मतलब कॉस्ट शीट के अंदर रियल अकाउंट और पर्सनल अकाउंट नहीं होता है। अगर होता भी है तो वो लोग मेंटेन नहीं करते। मतलब हम कॉस्ट लेजर कंट्रोल अकाउंट के अंदर ना ही रियल अकाउंट मेंटेन करेंगे ना ही पर्सनल अकाउंट मेंटेन करेंगे। तो इनके ऑप्शन में हम कौन सा अकाउंट मेंटेन करते हैं? एक सिंपल सा एग्जांपल है, आप मुझे इसका जवाब देना। मैंने सेल्स किया है, मैंने सेल्स किया है या मैंने परचेज किया है, सिंपल परचेस गुड्स। तो what is a normal journal entry? Journal entry क्या है इसका? Purchase account debit to cash account. क्या बात है, purchase account debit to cash account. अरे बात समझ में आ गया? सेम चीज अगर सेल्स किया रहता तो इसकी एंट्री क्या है? सेल्स हो जाता टू सेल्स। हाँ जी, डेबिट में क्या आता?
हाँ। कैश।
कैश अकाउंट, बराबर है? ये एग्री करते हो ना?
हाँ।
चलिए, मैंने परचेज भी लिख दिया, मैंने सेल्स की भी एंट्री लिख दिया। परचेज कहीं ना कहीं is my nominal account, but cash is my real account. पता है ना?
हाँ।
Cash real account, sales nominal account. हाँ जी, ये तो मालूम है। कॉस्ट अकाउंटेंट कहता है कि देखो मैं तो ऐसा ही फॉर्मेट अडॉप्ट करता हूं, लेकिन आपने मुझे बोला है कि ऐसे फॉर्मेट में करना है, तो मैं पहला आपको रूल बताता हूं। मेरा रूल ये है कि मैं सिर्फ और सिर्फ नॉमिनल अकाउंट मेंटेन करूंगा, पर्सनल और रियल अकाउंट मेंटेन नहीं करूंगा। मतलब ना ही मैं कोई कैश अकाउंट बनाने वाला हूं, ना ही कोई रियल अकाउंट बनाने वाला या पर्सनल अकाउंट बनाने, मैं सिर्फ कौन सा अकाउंट बनाने वाला हूं? नॉमिनल अकाउंट। मतलब मैं परचेज अकाउंट बना दूंगा, सेल्स अकाउंट बनाऊंगा, एक्सपेंसेस के अकाउंट बनाऊंगा, या कोई भी पर्सनल या कोई भी रियल अकाउंट होगा तो प्रिपेयर नहीं करूंगा। पहला लॉजिक क्लियर हो गया? हाँ जी। तो जब ये प्रिपेयर नहीं करेगा तो इसका ऑप्शन क्या है? तो इसका ऑप्शन में चाहे रियल हो चाहे पर्सनल हो, तो रियल अकाउंट या पर्सनल अकाउंट के ऑप्शन में he will be making cost control ledger account. मतलब जिधर भी रियल है जिधर भी पर्सनल है उधर हमेशा कौन सा अकाउंट आएगा, कॉस्ट लेजर कंट्रोल अकाउंट। तो इसका मतलब ये कॉस्ट अकाउंटेंट अगर सामान परचेस करेगा तो एंट्री क्या पास करेगा, purchase account debit to cash, नहीं, purchase account debit to cost control ledger account. समझ में आ गया? सेल्स करेगा तो कैश के जगह पे cost control ledger account debit to sales account. अभी सेल्स का भी अलग कंसेप्ट है वो बाद में, बट बेसिक दिमाग में बैठ गया क्या होने वाला है। इसका मतलब ये है कि यहाँ पे हमेशा कैश या पर्सनल अकाउंट से रिलेटेड कोई भी चीज होगा तो वो नहीं आएगा, उसके जगह पे कॉस्ट कंट्रोल लेजर अकाउंट आएगा, बराबर है। इसका और एक जीएलए करके भी नाम है, GLA account, general ledger adjustment account भी बोलते हैं कुछ लोग इसको। मतलब कॉस्ट कंट्रोल लेजर का दूसरा नाम है general ledger adjustment account, GLA account. अगर क्वेश्चन में कॉस्ट कंट्रोल के जगह पे जीएलए अकाउंट बोला है मतलब वही है, जीएलए या CCA, cost control ledger account. Clear? पक्का समझा? तो ये चीज पहला आपको समझना था, बस। अब टॉपिक पे आ जाता हूं। तो आई होप इतना तो समझ में आ गया कॉस्टिंग क्या होने वाला है, पक्का क्लियर है हंड्रेड परसेंट। चलिए अब यहाँ पे मटेरियल है, वेजेस है, एक्सपेंसेस है, prime cost, factory cost, factory overheads, फिर कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, ओपनिंग, ये सारी चीजें के लिए वो अकाउंट कौन से कौन से मेंटेन करेगा। तो पहला है मटेरियल। मटेरियल के लिए वो मटेरियल अकाउंट नहीं लिखेगा, उसके लिए वो लिखेगा स्टोर लेजर, साथ ही साथ एक और वर्ड ऐड हो जाएगा इसके अंदर और वो हो जाएगा, इधर हो जाएगा कंट्रोल अकाउंट। मतलब हमेशा याद रखो टिल कॉस्ट ऑफ सेल्स, यहां तक, यहां से लेके यहां तक जो भी अकाउंट आप मेंटेन करोगे उसके आगे कंट्रोल अकाउंट लिखने का है। जो भी अकाउंट बनाओगे कंट्रोल अकाउंट इज कंपलसरी। मतलब लेजर का नाम है तो लेजर के नाम के साथ क्या ऐड करने का है, कंट्रोल अकाउंट। लेजर के साथ क्या ऐड करने का है, कंट्रोल अकाउंट। लेजर के साथ क्या ऐड करने का है, कंट्रोल। तो मटेरियल के लिए कौन सा अकाउंट मेंटेन करेंगे, स्टोर लेजर कंट्रोल अकाउंट, अपना पहला अकाउंट। उसके बाद क्या है, वेजेस। तो वेजेस के लिए wages ledger control account, wages के लिए वेजेस लेजर कंट्रोल अकाउंट। अब कभी-कभी वेजेस सिर्फ वेजेस नहीं बनेगा, वेजेस एंड सैलरी भी बनेगा, बिकॉज वेजेस और सैलरी के लिए कॉमन अकाउंट दिया गया है, चाहे सैलरी हो चाहे वेजेस हो, उसको आप कंबाइन करके इसमें लिख सकते हो। तो wages and salary can be combined also, ठीक है। तो wages and salary control account भी बन सकता है, अंडरस्टूड? ठीक। उसके बाद एक्सपेंसेस तो कुछ नहीं होता यहाँ पे, यहाँ पे एक्सपेंसेस नहीं आएंगे क्योंकि ये जो डायरेक्ट एक्सपेंसेस है वो ऑलरेडी आपके वेजेस इसके अंदर इंक्लूड किया जाता है, तो हम एक्सपेंसेस का अकाउंट मेंटेन नहीं कर रहे।
इसके लिए नहीं। उसके बाद प्राइम कॉस्ट के लिए भी कोई अकाउंट नहीं होगा। फैक्ट्री ओवरहेड्स, तो फैक्ट्री ओवरहेड्स के लिए देखो मैंने factory overheads ledger control account बनाया है, तो यहाँ पे आएगा factory overheads ledger control account. बात समझ में आ गया क्या? क्लियर है? पक्का समझा? हाँ जी, चलिए ठीक है। उसके बाद क्या बनने वाला है? उसके बाद आपको बनने वाला है फैक्ट्री कॉस्ट। अब फैक्ट्री कॉस्ट का मतलब हुआ कि हमारा सामान यहाँ पे आया, उसमें वेजेस लग गया, उसमें फैक्ट्री का खर्चा है, तो हमारे पास आ रहा है फैक्ट्री कॉस्ट। इसको हम लोग कहते हैं W I P control account. Sequence के हिसाब से लेजर बना लो और सीक्वेंस के हिसाब से लेजर एंड जर्नल एंट्री करने का। पहला स्टोर, फिर वेजेस, वेजेस के बाद फैक्ट्री, फैक्ट्री के बाद डब्ल्यू आई पी। क्लियर है?
हाँ।
तीन लेजर, चार लेजर हो गया। अब उसके बाद क्या आ रहा है? ऑफिस एडमिन एक्सपेंसेस, तो कौन सा बनेगा?
Office
Office and admin overheads control account.
Ledger नहीं लिखने चलेगा।
Ledger control account लिखा तो भी चलेगा, खाली कंट्रोल अकाउंट लिखा तो भी चलेगा, ठीक है क्या? चलिए उसके बाद cost of production. Yes, cost of production के लिए भी कुछ हेडिंग नहीं, इसके लिए सीधा कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड, मतलब इन सब का कंबाइन करके क्या आने वाला है? कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड। और कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड का मतलब है very good, finish goods control account, ledger control account. तो देख लो ऑफिस एडमिन के बाद मेरा कौन सा अकाउंट बना है? Finish goods control account. समझ में आया? फिनिश के बाद क्या दिख रहा है? सेलिंग दिख रहा है। चलिए ठीक है, इसके बाद लिख रहा है सेलिंग, तो selling and distribution control account. समझ में आया? उसके बाद क्या है? कॉस्ट ऑफ सेल। इधर कंट्रोल आएगा क्या? नहीं, तो यहाँ पे कंट्रोल नहीं आएगा कॉस्ट ऑफ सेल। उसके बाद क्या है? प्रॉफिट है, तो हमने बनाया है कॉस्टिंग प्रॉफिट एंड लॉस। उसके बाद है सेल्स। सेल्स के लिए हमने बनाया है, ऐसा सेल्स के लिए नहीं बनाया, बट ये एक नॉर्मल अकाउंट बनाया है जो कि पर्सनल अकाउंट को और रियल अकाउंट को रिप्लेस करता है, कॉस्ट कंट्रोल लेजर अकाउंट। कितने अकाउंट हो गए? एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, नौ एंड दस। उसके अलावा क्योंकि इसको कहा गया है कि तुम हमारे भाषा में, लेजर की भाषा में दो, तो अगर आपको फाइनेंस याद होगा तो सबसे पहला जर्नल एंट्री होता है। जर्नल एंट्री से लेजर बनता है और लेजर से बनता है ट्रायल बैलेंस, और जिससे हम लोग सॉल्व करते हैं फाइनल अकाउंट। तो इसका मतलब है इस लेजर अकाउंट को क्लोज करना है और क्लोज करके क्या बनाना है? ट्रायल बैलेंस, और इसे टैली करना है। देन टॉपिक खत्म। इतना है टॉपिक।
समझ में गया है, क्लियर है यहां तक पक्का? This was the first part for explanation of the topic. इसके अंदर मैंने आपको एक्सप्लेन किया है कि ये जो फॉर्मेट है इसके बेसिस पे क्या लेजर बनता है। हमेशा याद रखना, कोई भी पर्सनल हो, कुछ भी रियल हो, उसको रिप्लेस किस चीज से करना है? Cost control ledger account. ठीक है, पहला क्लियर हो गया। दूसरा बात, जो भी एक्सपेंसेस होगा, जो भी एक्सपेंसेस होगा, चाहे वो फैक्ट्री हो, चाहे वो ऑफिस हो, चाहे वो सेलिंग हो, जो भी एक्सपेंसेस होगा, जो भी एक्सपेंसेस होगा, पहले खर्चा होगा और फिर उसको रिकवर किया जाएगा। खर्चा इनकर होगा, रिकवर होगा, इनकर होगा, रिकवर होगा, इनकर होगा, रिकवर। सर ये रिकवर क्या होता है? रिकवर कुछ नहीं है, जैसे आप सबको ऐड करते तो प्राइम कॉस्ट मिलता है। तो प्राइम कॉस्ट का मतलब क्या है? ये खर्चा इसके अंदर ऐड हुआ तो प्राइम कॉस्ट आया, उसमें फैक्ट्री ऐड हुआ तो ये फैक्ट्री कॉस्ट आया, हाँ या नहीं? तो अब हमेशा याद रखो कि अगर वो डायरेक्ट खर्चा है, अगर वो डायरेक्ट एक्सपेंसेस है, चाहे वो मटेरियल का हो, चाहे वो वेजेस का हो, या डायरेक्ट एक्सपेंसेस हो, कुछ भी हो, ये हमेशा कौन से कॉस्ट में रिकवर होगा? डब्ल्यूआईपी में। खर्चा किधर रिकवर होगा? डब्ल्यूआईपी। मतलब फैक्ट्री तक के खर्चे जो है, यहां तक के जो एक्सपेंसेस वो हमेशा किधर जाता है? डब्ल्यूआईपी में, डायरेक्ट एक्सपेंसेस ना। लेकिन वो इनडायरेक्ट है, indirect expenses, indirect material, indirect wages, indirect expenses कुछ भी है तो वो कहां जाएगा? फैक्ट्री में। इनडायरेक्ट खर्चा रिकवर होके कहां जाएगा? फैक्ट्री में। डायरेक्ट खर्चा रिकवर होके कहां जाएगा? डब्ल्यूआई। सर ये क्या भाषा यूज करे समझ रहा नहीं, आएगा तो एक्सप्लेन करता हूं। अभी के लिए सिंपल भाषा है कि जो भी खर्चा होएगा डायरेक्ट वो डब्ल्यूआईपी में, इनडायरेक्ट है वो फैक्ट्री में। समझा गया? उसके बाद आ जाते हैं ऑफिस। खर्चा होएगा, ऑफिस का खर्चा रिकवर होगा, तो ऑफिस का खर्चा कहां जाएगा? तो यहां पे कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड, और कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड को हम लोग क्या कहते हैं? फिनिश गुड्स। मतलब ऑफिस का खर्चा जब भी रिकवर होगा तो वो किधर जाएगा? फिनिश गुड्स में। ऑफिस का खर्चा कहां जाएगा? फिनिश गुड्स में। समझ में आ गया? फिर उसके बाद सेलिंग का खर्चा कहां जाएगा? कॉस्ट ऑफ सेल्स में। सेलिंग का खर्चा कहां जाएगा? कॉस्ट ऑफ सेल्स में। खत्म हो गया टॉपिक। इतना समझ गया तो टॉपिक हो गया। क्लियर है? बेसिक्स क्लियर है? थोड़ा तो क्लियर हो गया रहेगा। अब सम करेंगे तो मे बी आप जो भी मैंने बोला वो रिकवर हो जाएगा। ओके, चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। अच्छा, सम देखते हैं, text book page number 20, sum number 6। अब देखो बाय डिफॉल्ट कुछ लेजर के बैलेंसेस आपको दिए जाएंगे, जिसमें कौन से कौन से लेजर के बैलेंस आपको दिए जाएंगे, जिसमें सबसे पहला आपको जिसका बैलेंस रहेगा वो रहेगा स्टोर लेजर कंट्रोल अकाउंट एक, दूसरा W I P ledger control account, तीसरा, क्या बात है, ये सब क्यों दिया जा रहा है? अगर आपको ध्यान में हो तो ये सब क्यों दिया जा रहा है, क्योंकि इनके अंदर ही एडजस्टमेंट किया जाएगा। डब्ल्यू आई पी में किया जाएगा, फिनिश गुड्स में किया जाएगा एंड सेल्स में किया जाएगा। और सेल्स के लिए कौन सा अकाउंट है? Cost control ledger account. तो इधर आएगा फिनिश गुड्स कंट्रोल और चौथा रहेगा Cost Control Ledger account. इसका दूसरा नाम है जेएलए। जेएलए मतलब जनरल लेजर एडजस्टमेंट अकाउंट। इन सब चीज का आपको पहले से बाय डिफॉल्ट बैलेंस दिया रहेगा। मटेरियल हमेशा डेबिट, डब्ल्यूआईपी हमेशा डेबिट, फिनिश गुड्स हमेशा डेबिट, खाली कंट्रोल सेल्स क्या होता है क्रेडिट, तो ये क्रेडिट रहेगा। तो इसका बैलेंस हमेशा आपको ये सब डेबिट रहेगा और ये क्रेडिट। कभी-कभी किसी केस में अगर आपको वेजेस का बैलेंस दे दिया है, फैक्ट्री का बैलेंस दे दिया है, फिर उसके बाद ऑफिस का बैलेंस दे दिया है, उसके बाद सेलिंग का बैलेंस अगर दिया है, तो रूल कहता है जिसका बैलेंस दिया है वो सब बैलेंस कहां जाएगा? ट्रायल बैलेंस में। बैलेंस नहीं दिया है मतलब वो सब ट्रायल बैलेंस में नहीं जाएगा। इन सब का बैलेंस दिया है तो इसका क्लोजिंग करेंगे तो क्लोजिंग कहां जाएगा? ट्रायल बैलेंस में। मतलब जितना लेजर का बैलेंस दिया है उतना सारा लेजर कहां जाएगा? ट्रायल बैलेंस में। अगर मुझे फैक्ट्री का बैलेंस दिया है तो फैक्ट्री का भी क्लोज करके कहां जाएगा? ट्रायल बैलेंस। फैक्ट्री नहीं दिया है तो बैलेंस भी नहीं, बैलेंस को कहीं पे कहीं ना एडजस्ट करना पड़ेगा अपने को, ठीक है। 90% वेजेस टैली हो जाता है, कभी-कभी रेयर केस में बैलेंस आएगा, फैक्ट्री टैली हो जाता है, रेयर केस में बैलेंस आता है, सेलिंग टैली हो जाएगा, क्योंकि ये एक्सपेंसेस सब एडजस्ट हो गया ना, आया रिकवर हो गया, आया रिकवर मतलब एडजस्टेड है, तो ये सब क्या हो जाता है? टैली होता है। इन चारों अकाउंट में आपको बैलेंस मिल जाता है। और कौन से अकाउंट में बैलेंस मिलेगा? कॉस्टिंग प्रॉफिट एंड लॉस, जो कि किधर ट्रांसफर किया जाएगा? कॉस्ट लेजर का, और फिर बाद में इनको पोस्ट करना है। समझा आपको? पक्का है? हाँ जी। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। सम कंसेप्ट बैठ रहा है ना दिमाग में, पता नहीं कितना समझ रहा है, बट स्टार्ट करता हूँ। स्टार्ट करते क्वेश्चन देखते क्या दिया है। On 31st March 2013 the following balances were extracted from the books of Turf and Surf company. आप देख सकते हो सबसे पहले आपको दिया है स्टोर लेजर कंट्रोल अकाउंट। कौन से साइड पे दिया है? डेबिट साइड पे। तो पहला बैलेंस डेबिट साइड पे जाएगा, तो डेबिट साइड पे हम लिखेंगे, क्या लिखेंगे? To balance brought down. Opening balance कितना दिया है?
साढ़े तीन लाख रुपए, three lakh fifty thousand. Any doubt clear? चलिए उसके बाद क्या दिया है देखो, W I P control account, तो डब्ल्यू आई पी का अकाउंट भाई यहाँ पे, इसका भी बैलेंस डेबिट साइड पे ही होता है, तो टू बैलेंस ब्रॉट डाउन कितना है जी, Three lakh Eight thousand.
Three lakh eighty thousand. Eighty thousand.
क्या बात है। नेक्स्ट उसके बाद क्या है जी, उसके बाद अपने को दिया हुआ है फिनिश गुड्स कंट्रोल अकाउंट।
Finish finish.
तो फिनिश गुड्स कंट्रोल अकाउंट कहाँ जाएगा भाई, फिनिश गुड्स डेबिट साइड पे जाएगा। टू बैलेंस ब्रॉट डाउन, कितना बैलेंस दिया है देखो फिनिश गुड्स का, टू लाख फिफ्टी थाउजेंड।
Two lakh fifty thousand.
तो फिनिश गुड्स का टू लाख फिफ्टी थाउजेंड। क्लियर है यहाँ तक। उसके बाद क्या है, cost ledger control account.
Cost
तो कॉस्ट कंट्रोल लेजर अकाउंट कौन से साइड पे दिया है, क्रेडिट साइड पे, तो यहाँ पे by balance brought down nine lakh eighty thousand. इसे ट्रायल बैलेंस भी समझ लो, डेबिट और क्रेडिट का टोटल टैली हो गया। अब जब हम एडजस्टमेंट सॉल्व करेंगे, इसका दो दो इफेक्ट देंगे तो प्रॉब्लम टैली हो जाएगा। लॉजिक समझ गया। अभी ये डेबिट पे जितना था उतना क्रेडिट हो गया ना, मतलब ट्रायल बैलेंस और टैली है नौ लाख अस्सी हजार, नौ लाख अस्सी हजार आप देख सकते हो। अब एडजस्टमेंट दिया, इसके कितने इफेक्ट आएंगे, दो इफेक्ट, और इन लेजर्स में ही आएंगे और कहीं पे भी आएगा नहीं। फिर क्लोज करके डेबिट का डेबिट तो क्रेडिट है, वही सब पोस्टिंग करना है और कुछ नहीं करना है। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला, the following transaction took place on thirty first of March two thousand and thirteen. पहला, रॉ मटेरियल परचेज किया। जब रॉ मटेरियल परचेज किया तो what is the journal entry, purchase account debit to cash. अरे कैश नहीं, कंट्रोल अकाउंट। बट परचेज के लिए हमेशा याद रखो, यहाँ पे जब भी मटेरियल परचेज करो तो परचेज अकाउंट तो है नहीं मेरे पास, तो परचेज किस चीज का हुआ है, मटेरियल का, और मटेरियल के लिए कौन सा अकाउंट मेंटेन करते हैं, स्टोर लेजर। तो परचेज अकाउंट डेबिट नहीं होगा, क्या डेबिट होगा, स्टोर लेजर डेबिट होगा। यहाँ पे डेबिट साइड पे to purchase account debit to cash, cash नहीं, क्या नाम आएगा, कॉस्ट कंट्रोल, तो टू कॉस्ट कंट्रोल अकाउंट। समझ में आ गया कितने का परचेज किया है, नाइन लाख।
Nine lakh fifty thousand.
इधर डेबिट, दूसरा इफेक्ट जाएगा क्रेडिट, तो इसके अकाउंट में हो जाएगा क्रेडिट में बाय स्टोर लेजर, कितना, Nine lakh fifty thousand.
Nine lakh fifty thousand.
कोई मेरे को बोलेगा सर इसको जर्नल एंट्री पूछा तो क्या, अरे जर्नल एंट्री भी साथ में हुआ, store ledger account debit to cost control ledger account, हो गया जर्नल एंट्री भी इसका।
हाँ sir.
तो क्वेश्चन में जर्नल एंट्री पूछा तो जर्नल एंट्री, लेजर पूछा तो लेजर। टॉपिक समझ में आ रहा है? चलिए बढ़ेंगे सेकेंड टाइप के अंदर, रिटर्न टू द सप्लायर। जैसे ही मटेरियल खरीदा रिटर्न कर दिया, तो मटेरियल आया था तो स्टोर लेजर अकाउंट डेबिट, जाएगा तो स्टोर लेजर अकाउंट क्रेडिट। तो मटेरियल जा रहा है टू परचेज रिटर्न, और डेबिट में क्या आएगा, स्टोर क्रेडिटर्स, क्रेडिटर्स बोले तो कॉस्ट कंट्रोल लेजर। अरे समझा क्या बोला मैंने? चलिए ठीक है, तो by C C L account, cost control ledger account, मैं शॉर्ट में लिख रहा हूं। कितना है जी यहाँ पे, तीस हजार रिटर्न किया।
Thirty thousand.
इधर क्रेडिट तो सीसीए अकाउंट क्या हो जाएगा, debit to store ledger account, कितना, तीस हजार। अंडरस्टूड, पक्का समझा? चलिए बढ़ते आगे, इशू टू प्रोडक्शन। अब इसका मतलब क्या है, पहले मटेरियल लाते अपन, जैसे ही मटेरियल लाएंगे तो मटेरियल का काम क्या है, जिधर यूज है उधर भेजो, इसे कहते हैं इशू टू द प्रोडक्शन। मतलब जैसे ही मटेरियल आया इसे आपने प्रोडक्शन यानी कहां भेज दिया, फैक्ट्री में। फैक्ट्री में भेजा है क्या, डायरेक्ट मटेरियल। और डायरेक्ट मटेरियल जब भी इशू होगा तो क्या लिखने के लिए बोला मैंने, डब्ल्यू आई पी। समझ में आया? क्योंकि जैसे खर्चा होगा रिकवर होना चाहिए, इसी को रिकवर कहते हैं। तो जो भी मटेरियल आपने खर्चा किया था, आपने क्या किया, इशू किया है प्रोडक्शन में। प्रोडक्शन में मतलब किधर, डब्ल्यू आई पी में। मतलब डब्ल्यू आई पी में आ रहा है कि जा रहा है, आ रहा है, तो डब्ल्यू आई पी में आ रहा है। इधर डेबिट कहां से आ रहा है भाई, स्टोर लेजर से, तो यहां से जा रहा है बाय डब्ल्यू आई पी। कितना जा रहा है, अमाउंट दिया है कितना, नौ लाख अस्सी, तो नौ लाख अस्सी हजार इधर से गया और इधर आया स्टोर लेजर अकाउंट, कितना, नौ लाख अस्सी हजार। समझ में आया? सर जर्नल एंट्री बताओ, अरे तुम ही बताओ, W I P account debit to store ledger control account, हो रहा है जर्नल एंट्री और लेजर साथ में। समझ में आया कंसेप्ट क्या हो रहा है भाई? आ रहा है तो एंट्री, जा रहा है तो एंट्री, कुछ नहीं है, सिंपल सब चीजें ही है, ठीक है। बढ़ते गुंजा, उसके बाद क्या दिया है, आगे दिया है रिटर्न टू द स्टोर। अब देखो यहाँ पे सप्लायर और स्टोर में फर्क क्या है। सप्लायर मतलब जिसने लाया था जिसे उसको रिटर्न किया, लाया किससे था, Cost Control से, तो रिटर्न भी इसे किया। अभी स्टोर में रिटर्न हुआ, स्टोर मतलब क्या है, डब्ल्यू आई पी, इसने मुझे फिर से रिटर्न कर दिया, है या नहीं? रिटर्न टू द स्टोर का मतलब क्या है, जो मैंने इसे काम के लिए मटेरियल दिया था, इसने बोला भाई मेरे को इतना यूज है, बाकी तू लेके चले जा। तो जब मटेरियल आया था डेबिट, अब जाएगा तो क्रेडिट, उधर से जाके किसके पास आ रहा है, स्टोर के पास। समझा क्या है वो, रिटर्न टू द स्टोर क्या है समझा? तो स्टोर को वापस रिटर्न किया मैंने, मतलब स्टोर के पास आ रहा है और किधर से आएगा, इधर से ही आएगा ना, क्योंकि पहले इसको मटेरियल दिया था, समझा? यहाँ पे जा रहा है by store ledger control account, कितने का रिटर्न किया, तीस हजार का रिटर्न किया, इधर क्रेडिट तो इसके पास आ रहा है तो डेबिट टू क्या लिखेंगे, W I P control account, बराबर है, कितना है जी, तीस हजार।
Thirty thousand.
लॉजिक समझ में आया? बस हो गया सीसीए, ठीक है, यही है सीसीए। तुम ऐसा डिफिकल्ट समझ रहे हो बट है यही चीज, वो चीज। ओके चले आगे बढ़ते। उसके बाद क्या है जी, productive wages and indirect wages, दोनों वेजेस है। तो वेजेस जितने भी वेजेस रहेंगे इकट्ठा करने का, पहले खर्चा करने का एंड देन रिकवर करने का। हमेशा याद रखो एक चीज ध्यान में रखना, एक्सपेंसेस हमेशा पहले इनकर्ड होगा, पहले खर्चा पे करोगे एंड देन उसको क्या करोगे, रिकवर। जैसे मटेरियल पहले आपने लाया फिर उसको ट्रांसफर किया ना, तो वैसे एक्सपेंस पहले होगा और फिर जिसका एक्सपेंस है उसके अकाउंट में ट्रांसफर होगा, इसी को रिकवर कहते हैं।
समझा? खर्चा करो, किसका खर्चा? अरे डायरेक्ट वेजेस का खर्चा है डब्ल्यूआईपी, इनडायरेक्ट वेजेस का है फैक्ट्री। मतलब जो भी मैंने खर्चा किया है, मैं क्या बोल रहा हूँ, अरे यार बिजनेस पचास हजार खर्चा हुआ, किस चीज का? अरे वेजेस का, डायरेक्ट वेजेस का इतना हुआ, इनडायरेक्ट वेजेस का इतना हुआ। तो हम क्या करेंगे, उसका बाइफर्केशन करते हैं, हाँ वेजेस में इतना डाल दो, इनडायरेक्ट वेजेस में इतना डाल दो। समझा? तो यहाँ पे हमेशा बाय डिफॉल्ट पहले खर्चा, बाद में रिकवर करना, मतलब ट्रांसफर करना। रूल है ये, पहले खर्चा होगा और फिर वो ट्रांसफर होगा, खर्चा होगा फिर वो ट्रांसफर होगा। जैसे यहाँ पे खर्चा किस चीज का हो रहा है, productive wages and indirect. Productive wages को आप डायरेक्टली ये भी कह सकते हो, डायरेक्ट वेजेस भी कह सकते हो। तो यहाँ पे दो टाइप के वेजेस है, एक है डायरेक्ट वेजेस यानी कि प्रोडक्टिव वेजेस, और दूसरा है इनडायरेक्ट वेजेस। मतलब पहले हम दोनों को ऐड करेंगे, और दोनों को ऐड करो, कितना खर्चा हो रहा है देखो, छह लाख पचास हजार हो रहा है। ये क्या होगा, पहले एक्सपेंस होगा, एक्सपेंस होगा तो what is the journal, expense होगा मतलब पैसा जाएगा टू कैश। डेबिट में किस चीज का एक्सपेंसेस है, वेजेस का, तो wages account debit to cash. अरे सर कैश तो लिखते नहीं है,
Cost
Cost Control. समझ में आ गया कितना, छह लाख पचास। वेजेस अकाउंट बनाया, हाँ जी बनाया है, to cost control ledger account, कितना, छह लाख पचास।
पचास।
अरे बराबर है, क्लियर हो रहा है यहाँ पे सिक्स लाख फिफ्टी थाउजेंड। इधर डेबिट, दूसरा इफेक्ट जाएगा क्रेडिट बाय वेजेस, कितना है, छह लाख पचास। अब काम क्या है, इसमें से बाइफर्केशन करना। डायरेक्ट कहां ट्रांसफर होगा, डब्ल्यूआईपी, इनडायरेक्ट कहां ट्रांसफर होगा, फैक्ट्री में, बराबर है। अब वेजेस आया था डेबिट, ट्रांसफर होगा तो क्या आएगा, क्रेडिट। भाई तू किधर जाने वाला है, बाय डब्ल्यूआईपी में जाएगा, बाय फैक्ट्री में जाएगा।
हाँ।
समझ में आया क्या भाई? डब्ल्यूआईपी में कितना जाएगा, डब्ल्यूआईपी में दिया हुआ है अमाउंट देखो कितना दिया हुआ है, डब्ल्यूआईपी के अंदर चार लाख जाएगा।
चार लाख। चार लाख। सीधा सीधा फैक्ट्री में नहीं लिख सकते। पहले बोला।
क्या अभी मैंने क्या बताया था, डायरेक्ट है तो किधर, डब्ल्यूआईपी में, इनडायरेक्ट है तो किधर, फैक्ट्री में।
ये फैक्ट्री
ये अभी स्टार्ट में ही एक्सप्लेन किया था।
वो इनडायरेक्ट भी है ना, इनडायरेक्ट।
ये इनडायरेक्ट वेजेस है और एक डायरेक्ट वेजेस है। डायरेक्ट कितना दिया है, चार लाख, इनडायरेक्ट कितना दिया है, ढाई लाख, बराबर है। दोनों को मिलाया तो साढ़े छह लाख आया ना, तो डायरेक्ट डब्ल्यूआईपी में जाएगा और ये फैक्ट्री में जाएगा। तो पहले खर्चा करो फिर ट्रांसफर करो। भाई वेजेस का खर्चा इतना हुआ, इसमें से डब्ल्यूआईपी का इतना और फैक्ट्री का इतना। मैंने यही बताया आपको, खर्चा करने के बाद ट्रांसफर कर दो जिसका है उसके अकाउंट में। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, टू लाख फिफ्टी थाउजेंड। इधर हो गया क्रेडिट, दूसरा इफेक्ट जाएगा डेबिट, डब्ल्यूआईपी में जाएगा और फैक्ट्री में जाएगा। फैक्ट्री इधर ही है, टू कौन सा अकाउंट है भाई, वेजेस अकाउंट। कितना है भाई, टू लाख फिफ्टी थाउजेंड।
एग्री?
हाँ।
डब्ल्यू आई पी है तो टू वेजेस अकाउंट, समझ में आया कितना? 2 लाख, सॉरी 4 लाख।
फोर लाख।
क्लियर? तो वेजेस का खर्चा हुआ, वेजेस को ट्रांसफर किया, भाई का काम खत्म।
हाँ।
अब फिर फैक्ट्री आएगा तो फैक्ट्री का खर्चा करेंगे, एलोकेट करेंगे, सेलिंग का खर्चा आएगा, एलोकेट करेंगे, यही होने वाला है। एंड देन क्लोजिंग। अंडरस्टूड? पहले मटेरियल आया, उसमें से रिटर्न हो रहा है तो रिटर्न, ट्रांसफर कर रहे तो ट्रांसफर, खर्चा करेंगे फैक्ट्री का, डब्ल्यू आई पी का, ओवरहेड्स खर्चा करेंगे, फिनिश गुड्स का, कॉस्ट ऑफ गुड्स का, जो भी दिया रहेगा वैसा। यही चीज होगा और कुछ भी नहीं होगा। हाँ चलिए देखते आगे क्या दिया है। आगे दिया है फैक्ट्री ओवरहेड्स दिया है 5 लाख रुपए, मतलब खर्चा हुआ, खर्चा हुआ मतलब पैसा जा रहा है किधर, फैक्ट्री ओवरहेड में, तो फैक्ट्री ओवरहेड्स अकाउंट डेबिट हो जाएगा to cost control ledger account. कितने का खर्चा हो रहा है, 5 लाख, डेबिट, और इसका अकाउंट हो जाएगा क्रेडिट बाय फैक्ट्री ओवरहेड्स 5 लाख रुपए। खर्चा हुआ तो एलोकेट करने का है, बट यहाँ पे एलोकेशन के लिए थोड़ा सब्र करेंगे बिकॉज एडजस्टमेंट है इसके ऊपर। देखो आपको पैराग्राफ में एडजस्टमेंट दिया है, factory overheads are applied. Applied मतलब भाई जो 5 लाख का खर्चा हुआ ना उसका एप्लीकेशन क्या है, मतलब बाइफर्केशन क्या है। तो बोला है कि factory overheads are applied to production at 150% of wages. Production का मतलब डब्ल्यूआईपी, प्रोडक्शन का मतलब क्या है, डब्ल्यू, मतलब जो भी फैक्ट्री का खर्चा हुआ उसमें प्रोडक्शन के लिए कितना खर्चा किया आपने, 150% ऑफ डायरेक्ट वेजेस। प्रोडक्शन मतलब डब्ल्यूआईपी, मतलब इसके अंदर डायरेक्ट खर्चा हुआ है 5 लाख के अंदर 150% किस चीज का है, डायरेक्ट वेजेस के बेसिस पे है। वापस से, वापस से शुरू, मैंने 5 लाख का खर्चा किया, अब इसका बाइफर्केशन करना है, 5 लाख किस चीज के लिए खर्चा किया, फैक्ट्री के लिए किया है या फिनिश गुड्स के लिए, किसके लिए किया है। तो एडजस्टमेंट में दिया था कि factory overheads are applied to production, मतलब ये बंदा किसके लिए अप्लाइड है, डब्ल्यूआईपी के लिए अप्लाइड है। प्रोडक्शन का मतलब डब्ल्यूआईपी होता है, बाय डिफॉल्ट प्रोडक्शन मतलब डब्ल्यूआईपी। तो ये 5 लाख पूरा किधर जाना चाहिए, डब्ल्यूआईपी में, बट उसने बोला 5 लाख पूरा नहीं जाएगा। यहां पे बोला है कि जो भी फैक्ट्री ओवरहेड्स अप्लाई किया है वो प्रोडक्शन डिपार्टमेंट का है और इट इज 150% ऑफ डायरेक्ट वेजेस। तो डायरेक्ट वेजेस कितना था, 4 लाख, 4 लाख था, 4 लाख का 150% कैलकुलेट करो, 50 मतलब 6 लाख रुपए आएगा। हाँ जी, तो ये बोल रहा है कि 6 लाख रुपया किधर ट्रांसफर करो, इसके अंदर से डब्ल्यूआईपी के अंदर, मतलब यहां पे मैं लिखूंगा बाय डब्ल्यूआईपी कितना, 6 लाख।
इधर क्रेडिट और डब्ल्यू आई पी का अकाउंट क्या हो जाएगा, debit. Factory overheads control account, control account सब में लिखना कंपलसरी है बेटा। कितना, 6 लाख, बराबर। आगे इससे रिलेटेड आगे और इंफॉर्मेशन है एंड दिया है एनी अंडर और over absorbed overheads being carry forward for adjustment in the subsequent year. मतलब बोला है कि अब इसके अंदर अगर कुछ भी गलती से बैलेंस आया तो इसे आपको क्या करना है, कैरी फॉरवर्ड करना है। कैरी फॉरवर्ड मतलब बैलेंस मिलेगा। मैंने क्या बताया था, ये सब चीजें क्या होती है, टैली होती है। बट उसने क्या बोला, नहीं इधर बैलेंस आएगा और बैलेंस क्या करने का, नेक्स्ट मंथ में कैरी फॉरवर्ड करना है या कैरी डाउन करना है। मतलब यहाँ पे क्या बचेगा, बैलेंस बचेगा। समझा? नहीं तो नॉर्मली क्या हो जाता, टैली 5 लाख के बदले में 6 लाख ही गया ना।
हाँ।
समझ में आ गया? मतलब जितना खर्चा किया वो रिकवर हो गया, बट ये कितना रिकवर हुआ, 150%। डन। अरे समझा? समझा? हाँ जी, आगे बढ़ते। उसके बाद क्या दिया है, सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन ओवरहेड्स कितना दिया है, 4 लाख रुपए। क्या इसके ऊपर कोई एडजस्टमेंट किया? All selling and distribution overheads are treated as a period of cost and charge off to the profit and loss account of the month in which they are incurred. पहले सेलिंग एक्सपेंसेस हो रहा है, चलिए सेलिंग एक्सपेंसेस करते हैं। सेलिंग एक्सपेंसेस की एंट्री क्या आएगी, पैसा जा रहा है और सेलिंग एक्सपेंसेस अकाउंट डेबिट हो जाएगा। तो सेलिंग एक्सपेंसेस बनाए, हाँ जी बनाए, to cost control ledger account. कितने का खर्चा हुआ, 5 लाख, 4 लाख, 4 लाख रुपए। इधर डेबिट तो इधर हो जाएगा क्रेडिट बाय सेलिंग, कितना, 4 लाख रुपए। डन। अब इसके ऊपर इसको रिकवर करना है, तो इसको रिकवर करने का एडजस्टमेंट क्या दिया है, all selling and distribution overheads are treated as a period of cost and charge up to profit and loss account. Profit and loss मतलब costing profit and loss account की बात कर रहा है वो, मतलब इधर से वो कहां जाने वाला है, कॉस्टिंग प्रॉफिट एंड लॉस में जाने वाला। मतलब इसको जब मैं क्लोज करूंगा तो कहां चले जाएगा, कॉस्टिंग प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर। समझा ये? हाँ जी, आगे बढ़ते। उसके बाद क्या दिया है, उसके बाद दिया है cost of finish goods transfer to warehouse. Cost of finish goods transfer to warehouse मतलब मेरा काम हो गया है, सामान रेडी हो गया है, फिनिश हो गया है, उसे ट्रांसफर करना है वेयर हाउस बोले तो फिनिश गुड्स अकाउंट में। समझा? मतलब आपका प्रोसेस क्या है, मटेरियल आता है, वेजेस आता है, काम होता है, काम होता है, फैक्ट्री में काम होता है। फैक्ट्री में जो काम हुआ उसे हम लोग क्या कहते हैं, डब्ल्यू आई पी। फिर उसके बाद हम लोग ऑफिस एडमिन खर्चा वगैरह ऐड करते हैं और उधर कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन में लाते हैं। मतलब यहाँ पे जो भी गुड्स आता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, फिनिश गुड्स। तो ये बंदा आया कहाँ से, ऊपर से आया ना, तो जब भी फिनिश गुड ट्रांसफर होता तो वो कहां से आएगा? डब्ल्यूआईपी से। जब भी फिनिश गुड ट्रांसफर होगा कहां से आएगा? डब्ल्यूआईपी से। समझा? तो यहां पे उसने क्लियर बोला है cost of finish goods transfer to warehouse, मतलब हमारा गुड्स रेडी हो गया है और उसे ट्रांसफर कर दो कहां पे? वेयर हाउस। वेयर हाउस मतलब हमारे लिए क्या है? फिनिश गुड कंट्रोल अकाउंट है। तो मतलब इधर आ रहा है ना वो गुड्स आ रहा है, कहां से आ रहा है? डब्ल्यूआईपी से। तो टू डब्ल्यूआईपी कंट्रोल अकाउंट कितने का आ रहा है? इक्कीस लाख तीस हजार।
Twenty one lakh thirty thousand.
इधर डेबिट है तो इसका अकाउंट हो जाएगा क्रेडिट बाय फिनिश गुड्स, बराबर है कंट्रोल अकाउंट इक्कीस लाख तीस हजार। एग्री? पक्का समझा? उसके बाद, उसके बाद, उसके बाद cost of good sold. Cost of good sold कहां से जाएगा? तो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड जो यहां पे आता है, कॉस्ट ऑफ सेल्स या तो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड, वो यहां से यहां आता है। यहां मतलब क्या है? फिनिश गुड्स। तो फिनिश गुड्स से कहां जाएगा? सेल्स में। पहले गुड्स बन के कहां आता है? फिनिश गुड्स में। अब फिनिश गुड्स से हम लोग क्या करते हैं? सेल्स करते हैं। मतलब सेल्स हो रहा है तो कॉस्ट ऑफ सेल्स अकाउंट क्या हो जाएगा? डेबिट। तो टू कहां से आएगा भाई? फिनिश गुड्स के अकाउंट से। तो to finish goods control account. कितने का गुड्स आ रहा है भाई? इक्कीस लाख का आ रहा है। इधर डेबिट, तो इसका अकाउंट क्या हो जाएगा? Credit by cost of sales account कितना? इक्कीस लाख। डन है यहां तक। और कुछ है क्या? सेल्स। सेल्स किया है। अब सेल्स किया तो what is the journal entry? Sales किया मतलब पैसा आ रहा है और सामान जा रहा है। पैसा मतलब Cost Control, हाँ या नहीं? और ये अपने लिए फायदा है, सेल्स फायदा है, तो कहां जाएगा? कॉस्टिंग प्रॉफिट एंड लॉस में। तो इसकी जर्नल एंट्री क्या है? जर्नल एंट्री है cost control ledger account debit to costing profit and loss account. तो यहाँ पे to costing profit and loss account debit, कितने का सेल्स किया है?
Thirty lakh.
तीस लाख, बराबर है। इधर डेबिट, तो इसका अकाउंट हो गया credit by sales, sorry sales नहीं, क्या लिखेंगे?
By cost control ledger account.
Very good, cost control ledger कितना? तीस लाख। क्लियर है? चलिए डन हो गया। अब क्या करने का? क्लोजिंग। चलिए स्टार्ट करते हैं क्लोजिंग करने के लिए। अब क्लोजिंग करने के लिए देखो वेजेस टैली हो जाएगा, फिनिश गुड्स बैलेंस आएगा फिनिश गुड्स का, क्योंकि इसका लेजर बैलेंस दिया रहता है, तो इन चारों में तो बैलेंस मिलेगा ही मिलेगा। मतलब स्टोर लेजर में बैलेंस आएगा, डब्ल्यूआईपी में बैलेंस आएगा, फिनिश गुड्स में बैलेंस आएगा और Cost Control में बैलेंस आएगा। हाँ या नहीं? आएगा। बट इस क्वेश्चन में फैक्ट्री में भी बैलेंस आएगा। क्यों? क्योंकि उसने क्लियर बोला है कि इसमें बैलेंस आने वाला है, बराबर है। चलिए तो सबसे पहला मैं स्टोर लेजर अकाउंट क्लोज करता हूं।
स्टोर लेजर अकाउंट क्लोज करेंगे, फटाफट से टोटल लेंगे और मेरे को बैलेंस बताएंगे। कौन से साइड का टोटल?
डेबिट ज़्यादा है।
डेबिट साइड में कितना आ रहा है?
Thirteen lakh thirteen thousand.
तेरह लाख तीस हजार। भाई डेबिट साइड का टोटल है तेरह लाख तीस हजार। टोटल करके चेक करना, जो साइड का टोटल है वो लिख दिया। अब इसमें से नौ लाख तीस और सॉरी ये माइनस करेंगे तो इसे मैं लिखता हूं बाय बैलेंस कैरी डाउन, कितना?
Three lakh twenty thousand. Three lakh twenty thousand.
Three lakh Twenty thousand, बराबर है।
Twenty thousand.
इधर क्रेडिट है तो ट्रायल बैलेंस में क्या हो जाएगा? डेबिट में। तो इधर मैं लिखूंगा स्टोर लेजर कंट्रोल अकाउंट, मैंने शॉर्ट में लिखा है, आप फुल लिखना है। यहाँ पे फॉर्मेट अगर मैंने देखा हो तो मैंने फॉर्मेट ऐसा बनाया है, डेबिट क्रेडिट का फॉर्मेट बनाया है, पर्टिकुलर रुपीस, पर्टिकुलर रुपीस, ये डेबिट रुपीस है और ये आपका क्रेडिट रुपीस है, ठीक है। ट्रायल बैलेंस ऐसे फॉर्म में देखा है ना, इसका नाम है ट्रायल बैलेंस। क्लियर है क्या? चलिए ठीक है। तो डेबिट साइड पे इसका बैलेंस कितना आ रहा है देखो, थ्री लाख ट्वेंटी थाउजेंड, तो इसका है थ्री लाख ट्वेंटी थाउजेंड। कुछ लोग पर्टिकुलर रुपीज रुपीज ऐसा भी फॉर्मेट बना दे, ठीक है। उसके बाद हम लोग सेकंड अकाउंट क्लोज करेंगे। वेजेस टैली होना चाहिए, देखते हैं क्या टैली हो रहा है। अरे सर दिख रहा है साढ़े छह लाख, साढ़े छह लाख टैली हो गया, डेबिट क्रेडिट। फैक्ट्री में आएगा बैलेंस, तो भाई इधर बैलेंस आएगा। चलिए इसका बैलेंस ले लेते, तो इसका बैलेंस है साढ़े सात लाख रुपए इस बाजू, क्या बात है।
हाँ।
तो इसका बैलेंस लिया सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड। कितना आ रहा है भाई इधर?
Seven lakh fifty thousand.
और बैलेंस आपको मिल जाएगा एक लाख पचास हजार।
हाँ।
इसे हम लोग लिखेंगे क्या? बैलेंस कैरी डाउन, बोला ना उसने बैलेंस लिखने के लिए, तो बाय कैरी डाउन, इधर क्रेडिट तो इधर आ जाएगा डेबिट।
Balance
फैक्ट्री ओवरहेड्स कितना? वन लाख फिफ्टी थाउजेंड। मैंने कहा था कभी कभी इनका भी बैलेंस दिया रहता है, तो इस केस में इसका बैलेंस दिया हुआ है, ओपनिंग नहीं था बट क्लोजिंग मिल गया, समझाइए। चलिए उसके बाद हम बढ़ते हैं डब्ल्यू आई पी की तरफ। डब्ल्यू आई पी को भी क्लोज करते हैं, डब्ल्यू आई पी को क्लोज करते हैं।
twenty three lakh sixty thousand.
कितना है? ट्वेंटी, कौन से साइड का टोटल? डेबिट साइड में ही ज्यादा रहेगा, twenty three lakh sixty thousand, क्या बात है, twenty three lakh sixty thousand.
Sixty thousand. Two lakhs. Two lakhs.
Balance अपने पास आ रहा है दो लाख रुपए, दो लाख बैलेंस आ रहा है। इसे मैं कहता हूं बाय बैलेंस कैरी डाउन।
Balance.
हमेशा याद रखो जो पोस्टिंग हो रहा है बैलेंस, बैलेंस की जर्नल एंट्री नहीं आएगी कभी भी, बैलेंस की जर्नल एंट्री नहीं आती है। समझ में आ रहा है क्या? चलिए ठीक है, ये बैलेंस हो गया दो लाख रुपए, इधर क्रेडिट तो इस बाजू आ जाएगा डेबिट। कौन सा अकाउंट है ये? W I P control account. कितना है? दो लाख, सिर्फ दो लाख, डन। उसके बाद ये तो है ही नहीं, फिनिश गुड्स। फिनिश गुड्स के अंदर कोई एडजस्टमेंट था क्या? नहीं, फिनिश गुड पे कोई एडजस्टमेंट नहीं था। एक एडजस्टमेंट सेलिंग में था, वो प्रॉफिट एंड लॉस में ट्रांसफर करने का बोला है मैंने। हाँ जी, चलिए ठीक है, अब फिनिश गुड्स को टोटल कर लेते हैं।
यही साइड का टोटल ज्यादा है, twenty three lakh eighty thousand, twenty three lakh eighty thousand, twenty three lakh eighty thousand,
Eighty thousand. Two lakh eighty thousand.
दो लाख अस्सी हजार बैलेंस आ रहा है। तो यहाँ पे बैलेंस आ रहा है टू लाख एट्टी थाउजेंड। इसे मैं कहता हूँ बाय बैलेंस कैरिड डाउन, इधर से इधर आ जाएगा। क्या है ये? फिनिश गुड्स था ना, यहाँ पे फिनिश गुड्स बराबर है। Finish goods overhead, sorry finish goods control account, finish goods कितना है जी?
Two lakh eighty thousand.
दो लाख अस्सी हजार। डन। सेलिंग के ऊपर एडजस्टमेंट था कि सेलिंग में जो भी बैलेंस आएगा वो कहाँ ट्रांसफर करो, कॉस्टिंग प्रॉफिट एंड लॉस में ट्रांसफर करो, उसे बैलेंस मत डालो। उधर लिखा है profit and loss account specify किया है, तो हमको इसका खर्चा को किधर ट्रांसफर करना है, कॉस्टिंग प्रॉफिट एंड लॉस में। मतलब जब मैं इसे क्लोज करूंगा तो मुझे कितना बैलेंस आएगा, चार लाख आएगा। हाँ जी, इसकी जर्नल एंट्री आएगी। क्या एंट्री आएगी? सेलिंग डिस्ट्रीब्यूशन अकाउंट क्रेडिट और costing profit and loss account debit. तो यहाँ पे by costing profit and loss, यहाँ पे डेबिट में to selling and distribution overheads कितना है जी, चार लाख रुपए। एग्री हो गया, डन इसका काम। इधर आते हैं, कॉस्ट ऑफ सेल्स को जब मैं क्लोज करूंगा तो जो भी बैलेंस आएगा वो कहां ट्रांसफर होगा, तो कॉस्ट ऑफ सेल्स ट्रांसफर कहां पे होने वाला है, कॉस्टिंग प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर। समझ में आ गया? तो हम इसे भी ट्रांसफर करेंगे कॉस्टिंग प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर, ट्वेंटी वन लैक्स। तो यहाँ पे बैलेंस में ट्वेंटी वन लैक्स ही आ रहा है पूरा। बाय किधर जाएगा भाई ये, costing profit and loss account, इधर से इधर, इसकी भी जर्नल एंट्री आएगी क्योंकि ये बैलेंस नहीं है। तो to cost of sales twenty one lakhs, ठीक है। अब बचता ये अकाउंट, इसे भी आप क्लोज करोगे,
Twenty.
ठीक है। सबर सबर सबर, इसको क्लोज करने से पहले costing profit and loss account को क्लोज करना है और जो भी फायदा नुकसान आएगा वो कहाँ जाना है, Cost Control Accounts के अंदर। तो पहले इसे क्लोज कर दो।
Credit side.
तीस लाख ज्यादा है ना ये, थर्टी लैक्स, थर्टी लैक्स, पच्चीस मतलब पांच लाख आएगा, क्या बात है, यहाँ पे आएगा फाइव लैक्स।
पाँच लाख.
तो टू कहाँ ट्रांसफर करेंगे, कॉस्टिंग सॉरी Cost Control, बराबर है।
Cost control
यहाँ पे डेबिट है तो यहाँ पे क्रेडिट में आएंगे by costing profit and loss, ठीक है, कितना, पांच लाख। अब इधर जो भी बैलेंस आएगा क्रेडिट साइड का टोटल ज्यादा रहेगा,
thirty nine. हाँ, thirty nine lakh eighty thousand.
thirty nine lakh eighty thousand, thirty nine lakh eighty thousand.
Eighty thousand.
मैं
Nine lakh fifty thousand.
क्या बात है, साढ़े नौ लाख, बराबर है। टू बैलेंस कैरी डाउन, इधर डेबिट है तो इस बाजू आ जाएगा क्रेडिट साइड पे, बाय सॉरी बाय किधर, इधर आ जाएगा Cost Control Accounts, कितना नौ लाख पचास हजार। चलो ट्रायल बैलेंस को टैली करके चेक करते, टैली हो रहा है क्या ये, आ, पचास अस्सी आठ दो दस पंद्रह और एक तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ लाख पचास। देखो टैली हो गया, हो गया। यही है आपका टॉपिक। इसी के अंदर जर्नल एंट्री पूछेगा और ऐसा ही आपका लेजर भी होगा। क्लियर है क्या? आज के लिए इतना ही। होपफुली आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, फ्रेंड्स ग्रुप में शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you for watching the video.